नमस्कार दोस्तों, khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। खोरठा भाषा में हम लोगों को जीवनी पढ़ना है। कुछ लेखक हैं, उनकी जीवनी को पढ़ना है, जिसमें से प्रमुख हैं पहला bhuneshwar dutt Sharma vyakul, sriniwash panuri, a k jha, Vishwanath Dasandhi Raj, Vishwanath Nagar, Shivnath Pramanik और श्याम सुंदर महतो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात जीवनी पढ़ना है हम लोगों को। इसी को शुरू करते हैं और जल्दी से ख़त्म करते हैं इसको। एग्ज़ाम डेट अनाउंस हो गया है, टेंटेटिव है, उम्मीद है इसमें हो जाए और हम लोग चाहेंगे इसमें हो जाए, ख़त्म करें और जल्दी से ही सारा वैकेंसी ख़त्म करके आपको ज्वाइनिंग दे। चलिए चलते हैं टॉपिक पे। भुवनेश्वर दत्त शर्मा, इनका उपनाम है व्याकुल। इसके लेखक हैं paritosh Kumar Prajapati. इनका जो जीवनी लिखे हैं ये परितोष जी हैं और व्याकुल इनका उपनाम है। ये सवाल देखने को मिल सकता है, लेखक के नाम के साथ इनका उपनाम क्या है ये देखने को मिल सकता है। तो आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, जितना भी है उन सभी के उपनाम को जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। क्या लिखा है पढ़े हम लोग। जखन खोरठा भाषा और साहित्य के बात उठे है तो हठात bhuneshwar dutt Sharma vyakul जी ख्याल आए जा है कि जब भी खोरठा भाषा का और साहित्य का बात आता है तो अकस्मात भुवनेश्वर दत्त शर्मा जी का ख्याल आ जाता है। साहित्य जगते खोरठा नाव, नाव संगठन में उप उ पैछू नाय हलत। खोरठा जगत में खोरठा के नाव को संवारने में ये पीछे नहीं रहते हैं। जे समय लोग घर के बाहरे बा सभा सोसाइटी में खोरठा बोले में लजा हलत, उ अपन मायकोरवा भाषा खोरठे गीत कविता लिखा हलत और गैबो कर हलत। जिस समय आ, लोग अपने घर के बाहर या समाज सोसाइटी में खोरठा भाषा बोलने में लजवा लजाता था, शर्माता था, उन्हें झिझक महसूस होती थी, उस समय ये अपनी मातृभाषा खोरठा में गीत कविता लिखते थे और गाते भी थे। बेसी भावे तखन उनकर गीत कविता किसानी आर उलगुलानक लेतारे केरे सुनल जा हलै। अधिकतर, अधिकतर उनका गीत और कविता जो है वो किसान का और उलगुलान का इसी से जुड़ा हुआ मिलता था, सुना जाता था। यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है, टॉपिक इम्पोर्टेंट है ये चीज़, ठीक है, कि इनका जो कविता है उसमें अधिकतर किसकी छाप दिखती है, तो वो किसान के लिए और उलगुलान के लिए है, ठीक है।
उ एगो चनफनिया कलाकार गवैया आर बजबैया हलत। चनफनिया कलाकार गवैया आर बजबैया हलत। <clears throat> व्याकुल जी पुरना परियक साहित्यकार लागत। पुराने पारी का यानी कह सकते हैं कि जमाना का, ठीक है, पुराने जमाना का। उनकर समय खोरठा कोनो साहित्यिक रूप नाय हल, मेंतु खोरठा बोली गीत नादे झूमर दोहा जान कहनी और सुन कहनी रूपी हल। उस समय खोरठा का कोई साहित्यिक रूप नहीं था, व्याकरण नहीं था, ग्रामर नहीं था, कोई नियम नहीं था, ठीक है। लेकिन लोकगीत में, लोक साहित्य में, लोक कहानी में, ठीक है, लोक कथा में ये जो भाषा है वो चलता आ रहा था और उसी क्रम में एक गीत को भी लिखते थे। जेटा परियाक परिये चलले आवो है, जो पारी का पारी पीढ़ी दर पीढ़ी चलता आ रहा है, वही चीज़ था। एकरा उ साहित्य रूप में ढारे के चेष्टा करल हलत। इसी को वो साहित्य के रूप में ढालने का चेष्टा किए थे, कोशिश किए थे। उनकर रचना समय समय बिशुनगढ़ सुखद खोरठा साहित्य कुटीर बाट ले बाहर हवे। इनका रचना समय समय पर विष्णुगढ़ का, बिशुनगढ़ ये आपको हजारीबाग जाने के रास्ते में पड़ता है, आपका बगोदर के बाद बिशुनगढ़, वहाँ पे सुखद खोरठा साहित्य कुटीर नाम का प्रकाशक है, यहाँ से ये प्रिंट हुआ है, निकला है। उनकर रचना प्रेम, विरह ज्ञान, मायक महात्म और दुलारक भाव भरल है। उनकी रचना में प्रेम, काफ़ी चिड़िया चहचहा रहा है यहाँ पे भी। उनका रचना में प्रेम, विरह ज्ञान, ठीक है, मायक महात्म और दुलार का भाव भरा रहता था। उनकी जो कविता है उसकी ये खासियत है। एगो छौआ दुलार कविता व्याकुल जू व्याकुल जी समाजक विकास खातिर गाँवक छौआ सभक बड़ाई के की रंग करल हथिन जे सब हाथे पेंसिल और काखे पोथी ले स्कूल जा हथ। उनकर प्रगतिशील विचार के पढ़ते देखा। एक कविता लिखे हैं ये छौआ दुलार, ये आपका बाल गीत में भी आ जाएगा, ठीक है, छौआ दुलार बाल गीत में भी आ जाएगा, यही लिखे हैं भुवनेश्वर दत्त शर्मा जी। और किस तरह लिखे हैं, बच्चों को जो पढ़ाई करते हैं विकास के लिए, गांव का बच्चा का क्या उसमें हाथ हो सकता है, जो बच्चे हैं कहते हैं ना बच्चे देश के भविष्य होते हैं, उनका क्या योगदान हो सकता है, उस बारे में लिखे हैं। हमर बाबू हमर सोना हमर सुगा पढ़े ले गेल, सुने सुन गे अकली सुन गे खगिया, ओ कलेजा ऊँच कलेजा आजे भेल। कि मेरा बाबू मेरा सोना मेरा सुग्गा आज पढ़ने के लिए गया है। बाबू सोना आजकल कुछ और हो जाता है <laughs> वो नहीं है, ये बच्चा को बोला जा रहा है बाबू सोना। हमर बाबू हमर सोना हमर सुगा पढ़े ले गेल, सुन गे अकली सुन गे खगिया, ऊँच कलेजा आजे भेल। मेरा कलेजा आज ऊंचा हो गया, छाती मेरा चौड़ा हो गया।
व्याकुल जी कविता खोरठा ही नहीं, व्याकुल जी कविता खोरठा ही नहीं हिंदी और उर्दू हूँ लिखल हथ। व्याकुल जी जो हैं कविता सिर्फ खोरठा में ही नहीं बल्कि हिंदी और उर्दू में भी लिखे हैं। अपन गीतेक और कविता के दराएं समाज के जगवे काम कर रहा, अपने गीत और कविता के दम पर, ठीक है, दम पर समाज को जगाने का काम किए हैं। उनकर मने आपन माटी और मानुष के प्रति प्रेम और दर्द हलै। उनके मन में अपने मिट्टी और मनुष्य के प्रति प्रेम और दर्द था, एहसास था। से ले जखन सबसे देशे ब्रितानी शासन के खिलाफ उलगुलान शुरू भेलै ओहे उलगुलानक डहरे डहर गेला। इसीलिए जब संपूर्ण देश में, संपूर्ण देश में ब्रिटेन शासन के खिलाफ उलगुलान शुरू हुआ था, उसी समय ये भी उलगुलान के रास्ते में चल पड़े थे, निकल पड़े थे। से कई धाव जेलक खिचड़ियों खाए भेलन। इसीलिए कई बार इनको जेल का खिचड़ी भी खाना पड़ा, यानी कि जेल में भी रहे हैं। सही लेतारे 1930 ईस्वी हजारीबाग जेल में हिंदी नाम जलचका साहित्यकार रामवृक्ष बेनीपुरी जी के संग देखा भेलन। इसी क्रम में जब वो जेल जा रहे थे उलगुलान के लिए, तब उसी क्रम में हिंदी के जो जाने पहचाने साहित्यकार हैं रामवृक्ष बेनीपुरी, इनके साथ इनका परिचय होता है। बेनीपुरी जी संगे किछु काल काटला जकर प्रभाव उनकर पर पड़लै। बेनीपुरी जी का साथ इनका कुछ समय कटता है जिसका प्रभाव इन पर पड़ता है। बेनीपुरी जी जेले कैदी नामक एगो हाथ लिखा पत्रिका बहरवला। बेनीपुरी जी जेल से ही कैदी नाम का एक पत्रिका प्रिंट करवाते हैं। यहाँ पर आपके लिए एक सवाल बन जाता है इम्पोर्टेंट, ठीक है, कि आ, इन पर किस किनका प्रभाव है, तो रामवृक्ष बेनीपुरी जी का। इनसे कब भेंट होता है? 1930 में। कहाँ भेंट होता है? हजारीबाग के जेल में। हजारीबाग का जेल वो क्यों गए थे? तो वो उलगुलान के लिए, ब्रिटेन के शासन के, अंग्रेज़ों के शासन के उलगुलान के लिए गए थे, के खिलाफ उलगुलान के लिए जेल गए थे, ठीक है। रामवृक्ष बेनीपुरी जी जेल से कौन सा किताब पत्रिका लिखते हैं? तो वो कैदी नाम का पत्रिका होता है, ठीक है। ये इसका खासियत है कि हाथ से लिखा हुआ है, प्रिंटेड नहीं है। ये सब चीज़ें हैं जो इसमें आपको इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, आपको ध्यान देने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। यह पत्रिका उनकर पहिल रचना कवि व्याकुल के नाम प्रकाशित भेल हलन। देखिए यहाँ इम्पोर्टेंट है, इसी पत्रिका में उनका पहला रचना कवि व्याकुल, कवि व्याकुल के नाम से प्रकाशित हुआ था। एकर बादे उनकर लिखल कविता लगस्तर प्रताप, वर्तमान, करमवीर, लोकमान्य, विश्वमित्र, हिंदू पंच, हिंदुस्तान, बालक, जनता, जागृति जैसन दोसर तेसर हिंदी उर्दू पत्र पत्रिका में प्रकाशित होते रहल हन। पहला प्रकाशित हुआ था कैदी में कवि व्याकुल के नाम से, और बस के बाद जो है लगातार अलग अलग जो किताब हैं, पत्र पत्रिका हैं, उनमें इनकी नोट्स, इनकी जो लेख हैं वो प्रकाशित होते रहे हैं।
एक एक ठिन मा, माखनलाल चतुर्वेदी जी लिखल हत, व्याकुल उपनाम से उर्दू भाषा में लिखी गई भुवनेश्वर दत्त जी की राष्ट्रीय कविताएं सुनकर मुझे बहुत प्रसन्नता हुई। एक जगह पर माखनलाल चतुर्वेदी जी लिखे हैं कि व्याकुल उपनाम से उर्दू भाषा में लिखी गई इनकी जो राष्ट्रीय कविताएं हैं यह सुनकर मुझे बहुत प्रसन्नता हुई। ये कवि हैं और राष्ट्रीयता इनमें कूट कूट कर भरी है। हजारीबाग पहिल सांसद और नावकरा स्वतंत्रता सेनानी बाबू रामनारायण सिंह इनका राष्ट्रीय कवि कही के डाका हलथिन। हजारीबाग के पहले सांसद और आज़ादी के सेनानी बाबू रामनारायण सिंह इनको राष्ट्रीय कवि कहकर बुलाते थे। व्याकुल जी पहिल किताब कलाम में व्याकुल उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी बिशुनगढ़ हजारीबाग बाटले प्रकाशित भेल हले। व्याकुल जी का पहला किताब जो है कलाम में व्याकुल, इनका पहला किताब क्या है? कलाम में व्याकुल। यह हजारीबाग से, बिशुनगढ़ से, वही यहाँ बोले अभी उन्नीस सौ उनचालीस में प्रिंट हुआ था। ये किताबें किताबें किताब कुछ किछु लाइन देखा। इस किताब में जो लिखे हैं कविता उसका कुछ लाइन यहाँ पर देखिए। नौजवां या तो गुलामी को मिटा कर दम ले, वरना अच्छा है कि बस सर को कटा कर दम ले। कि नौजवां या तो गुलामी को मिटा कर दम लो या फिर अपने सर को कटा कर दम लो। मतलब या तो क्या कहते हैं उसको, सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं, उस तरह का बात है ये। ठीक है, अपना सर कटा दीजिए और नहीं तो गुलामी को हटाइए। ई कविता में उनकर मनक आया गुलामी के दर्द और आज़ादी की तड़प बुझल जाए पा रहा है। इस कविता में उनके मन में गुलामी का दर्द और आज़ादी का जो तड़प है वो देखा जा सकता है, समझा जा सकता है। व्याकुल जी कविता पाठ तो करबे कर हलत, एगो बेस वक्ता हलत, से रामनारायण बाबू उनका बड़ी सम्मान दे हलथिन। व्याकुल जी कविता पाठ तो करते ही थे, लेकिन साथ ही एक अच्छे वक्ता भी थे, इसीलिए रामनारायण बाबू जो सांसद थे वो इनको बहुत सम्मान देते थे। रामनारायण बाबू टान देख के उनकर संगे रही के कांग्रेस पार्टी काम देखत, और ये इनके साथ में रहकर कांग्रेस पार्टी का काम देखते थे। रामगढ़ कांग्रेस अधिवेशन के सफल बनवे में उनकर बड़ी योगदान हलन। रामगढ़ में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसको सफल बनाने में इनका बहुत योगदान था। किसका? भुवनेश्वर दत्त शर्मा जी का। व्याकुल जी 17 मार्च 1908 ईस्वी गिरिडीह के पासे महथाडीह गांव में जन्मल हला। अब यहाँ पे इनका जन्म के बारे में बताया गया है कि व्याकुल जी का जन्म 17 मार्च 1908 ईस्वी में गिरिडीह के सामने महथाडीह गांव में इनका जन्म हुआ था। मेंतुक उनकर परिवार हजारीबाग बिशुनगढ़ रहा हला, लेकिन इनका परिवार जो है हजारीबाग के बिशुनगढ़ में रहते थे। एखनो उनकर घर हुआ है, अभी भी उनका घर वहाँ पर है। जखन व्याकुल जी छः महीना हला तखनी उनकर बाप पंडित बलदेव प्रसाद उपाध्याय सिराय गेला। जब ये छः महीना के थे तभी इनके पिताजी पंडित बलदेव प्रसाद उपाध्याय का देहांत हो गया। से ले उनकर देखभाल उनकर आजा पंडित अयोध्या प्रसाद उपाध्याय करलथिन। इसीलिए उनका देखभाल जो है उनके दादाजी आजा पंडित अयोध्या प्रसाद उपाध्याय किए थे। अपन आजा से ही वो पहिल भाषा व्याकरण ज्ञान और शिक्षा पैला। अपने आजा से ही, अपने दादाजी से ही वो भाषा का, भाषा व्याकरण का ज्ञान और शिक्षा पाए। उनखर घरे, घरे उनखर मन नाय लागे से ले उ ग्यारह बच्चे के उम्र ही घर से भाग के काशी चल गए हलथ और किछु दिन पर घूरी अयला। घर में उनका मन नहीं लग रहा था, इसीलिए ग्यारह साल की उम्र में ही वो घर से भागकर काशी चले गए। काशी यानी वाराणसी चले गए और फिर कुछ दिन के बाद वापस भी लौट के आ गए थे। जखन वो घर से बाहर हला देश दुनिया के बड़ी नज़दीक से देखले और बुझे पैला। जब वो घर से बाहर थे तो देश और दुनिया को बड़े नज़दीक से देखे और समझे। से समय गांधी जी जन जागरण के काम कर हला, देख के कि कैसे गुलामी छुटकारा हतै ओकर उद्योग लागल हला। उसी समय गांधी जी जन जागरण का काम देख रहे थे कि कैसे गुलामी से छुटकारा मिलेगा, उसी के उता सुता कर रहे थे, शुरुआत कर रहे थे, उसी पर अपना ध्यान लगा रहे थे। उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी व्याकुल जी गांधी के संगते अइला और आज़ादी के उलगुलाने लाग गया। उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में व्याकुल जी गांधी जी के संगत में आते हैं, उनके संपर्क में आते हैं और आज़ादी के लड़ाई में लग जाते हैं। से समय भारतीय समाज जात पात ऊंच नीच छुआछूतक बड़ी जोर हलै। उस समय भारतीय समाज में जाति पाति का, ऊंच नीच का, छुआछूत का बहुत जोर था। लोग इसको बहुत मानते थे, आपस में काफ़ी फूट था। गांधी जी सीख पाए के हरिजन उत्थान काम करे लाग गया और अपन अंतर अपन अंतर्जातीय ब्याह करला। गांधी जी से शिक्षा पाकर ये हरिजन का उत्थान के काम में लग गए और अंतर्जातीय शादी भी किए। तकर खातिर समाज कते विरोध सहे पड़लन। इसके लिए समाज में उनको कितना ही विरोध सहना पड़ा, ताबो कवि के माने जात पात ऊंच नीच प्रति विरोधक भाव बढ़ले गला। फिर भी कवि के मन में जाति के लिए, ऊंच नीच के लिए ये जो गैप था उसके विरोध में इनका मन में भाव बढ़ता गया, मतलब इस चीज़ को मिटाने में वो लगे रहे। व्याकुल जी सत्रह सितंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी सिराई गला, मिंतुक उनकर देखवल डहर आजो जगजगाए रहल है। व्याकुल जी का देहांत सत्रह सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को हो जाता है, लेकिन उनका दिखाया हुआ रास्ता आज भी जगमगा रहा है, आज भी इसमें लोग चलते हैं। ये थे भुवनेश्वर दत्त शर्मा जी। इसमें से बहुत सारा सवाल बन सकता है, मैंने कुछ कुछ बताया है, बाकी और भी जो सवाल होंगे वो हम लोग MCQ के रूप में देखेंगे। इसको पढ़िए, बाकी अगला क्लास जो है उसको हम रिकॉर्ड करते हैं।